आपके कॉंक्रीट की मजबूती और गुणवत्ता उसमें इस्तमाल किये गए पानी पर भी निर्फर होती है। आईए जाने कुछ बातें कॉंक्रीट मिक्स में यूज किये जाने वाले पानी के बारे में। पानी सीमेंट के साथ केमिकली रियाक्ट करके उसे मजबूत बनाता है। ध्यान दें कि इस पानी में कोई गंदगी ना हो। आम तोर पर इस काम के लिए पीने लायक पानी का इस्तमाल होता है। कॉंक्रीट बनाने के लिए खारे पानी का इस्तमाल ना करें। इससे आगे चल कर सरीयों में जंग लगने का खतरा होता है। याद रहे, कॉंक्रीट बनाते वक्त जरूरत से ज्यादा पानी डालने से कॉंक्रीट की मस्पूती और टिकावपन घटता है। ज्यादा पानी डालने से कॉम्पैक्टिंग के वक्त एक्स्ट्रा पानी ऊपर आता है, जिससे कॉंक्रीट पर क्रैक्स आ सकते हैं। कॉंक्रीट बनाते वक्त याद रखें कि साधारन तोर पर एक सीमेंट बैक के लिए 20-27 लीटर पानी की जरूरत होती है। तो ये थी कुछ बातें कॉंक्रीट में इस्तमाल किये जाने वाले पानी के बारे में। और जानकारी के लिए अपने नजदी की UBS स्टोर को विजिट करें। देखते रहिए बात घर की, अल्ट्राटेक की ओर से। झाले विए बातें।